इस वीडियो में हिंदी ब्याकरण का एक महत्तपूर्ण चेप्टर कबर करेंगे जो कि होगा संग्या यह आपके सभी पृतियों की परिचाओं के लिए बेहद महत्तपूर्ण होगा अगर आप UPSC वीडियो के एकजाम में अपने सीट को सिक्योर करना चाहते हैं तो आपको पढ़ाई के साथ साथ प्रैक्टिस सेट पर भी ध्यान देना चाहिए इस वीडियो में हम बात करेंगे चच्छो पब्लिकेशन की इस बुक के बारे में जो कि एक प्रैक्टिस सेट है यह बुक 100% एकार्टिंग तो सलेबस है 20 प्रैक्टिस सेट मिलेगा दो प्रिवियस यह साल पेपर मिलेगा और बहुँ भी कर्पिय प्रशनों की संख्या जो कि आपको परिच्छा में कुछ लोगों से आगे रख सकती है कुल मिलाकर यह बुक वीडियो के लिए बेश्ट है तो अगर आप इस बुक को भाई करना चाहते हैं तो डैरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जा चुका है चलिए सुरू करते हैं सबसे भाई हो इस तरह का जूभी नाम होगा उसको हम कहेंगे संग्या अगर बस्तु की बात करें तो यह से की सोना काला यह सब अगर बस्तु की बात करें तो स्याम हो गया अस्थान की बात करें तो दिल्ली हो गया आम भी बस्तु में आ जाएगा और अगर भाव में देखेंगे तो यह होता है मिठास, खटास, या फिर गोरापन, तो यह होता है भाव, यानि कि अगर आप एक लाइन में समझे, तो किसी भी नाम को आप संग्या कर सकते हैं, चाहे वो बस्तु हो, अस्थान हो, या फिर कोई भाव हो, उसके बाद से संग्या में देखिए, पूछा जाता ह कि ब्यूत पत्ती के अधार पे संग्या कितने प्रकार के होती है, तो ब्यूत पत्ती के अधार पे संग्या केवल तीन प्रकार के होती है, जिसमें से पहला है रूड, योगिक और योग रूड, देखिए, यह वैसे अगर आप एकजाम में देखिए, तो ब्यूत पत्ती व पहला कौन है तो ब्यक्ति वाचक संगया दूसरा जाति वाचक संगया तीसरा समौ वाचक संगया चोथा धरब वाचक संगया और पाँचवा भाव वाचक संगया तो यहां पर पूछा जाएगा कि व्यूत्पत्ति के अधार पर बताईए तो तीन अर्थ के अधार पर ब्यक्ति बस्तु या फिर अस्थान का बोध करा है मतलब कि किसी खास पर्षन का चाहे हो अस्थानी क्यों न हो जैसे कि हम कहें कि हम दिल्ली जा रहे हैं या फिर किसी खास करें से कुर्सी है टेबल है, स्याम है, राम है दिल्ली, मुंबई तो मतलब किसी खास अस्थान का या फिर ब्यक्ती का या फिर किसी बस्तो का बोध कराए उसे हम कहते हैं ब्यक्ती वाचक संग्या अब देखे जाती वाचक संग्या क्या होती है जाती वाचक संग्या में यह होता है कि हम एक सब्द करते हैं और वो सब्द उसके पूरे जाती का बोध कराता है जैसे कि लड़का तो मतलब एक लड़का को हम कहे या फिर दुनिया के किसी भी लड़के को कहे उसको हम लड़का ही कहेंगे तो लड़का एक जाती वाचक संग्या है लेकिन अगर उसका नाम ले ले तो ये एक जाती वाचक संग्या नहीं होगा वो बिक्ती वाचक संग्या हो जाएगा जैसे हम का दे सहर तो सहर एक जाती वाचक संग्या है क्योंकि जब आप साहर कहेंगे तो साहर का यह नहीं पता है कि कौन जा साहर इलाबाद, कुलकत्ता, दिल्ली, मुंबई कोई भी साहर होगी तो उसको हम साहर ही कहेंगे तो कहने का मतलब यह है कि जहाँ पर किसी सब्द से उसके पूरे जाती का बोद हो उसको हम कहते हैं जातिवाचक संग्या लेकिन जहाँ पर जैसे मुंबई की बात की जाए तो मुंबई एक सार है लेकिन वो मुंबई है अब दिल्ली को आप मुंबई नहीं कह सकते तो यहाँ पर यह ब्यक्तिवाचक संग्या है तो यहाँ पर देखे जाती वाचक संग्या के कुछ उधारण दिये गए हैं जैसा कि लड़की नदी कोई भी नदी होगी चाया हो दामोदर हो नर्मदा हो गंगा हो यमुना हो ब्रह्मपुत्रा सबको हम नदी ही कहेंगे तो यहाँ पर जिस सब्द से उसके पूरी जाती का बोदो उसको हम कहते हैं जाती वाचक संग्या इसी तरह उधारण के लिए परवत भी दिया गया है आगे बढ़ते हैं देखेंगे द्रभ वाचक संग्या के बारे में जिसको कि हम material noun भी कहते हैं इंगलिस में तो यहाँ पर देखें द्रभ वाचक संग्या का मतलब यह होता है कि यहाँ पर ऐसे चीजों की बात की जाती है जो कि liquid फारम में हो या फिर जिनका इस्टूर किया जा सकता है मतलब कि जिनकी counting ना हो यह जैसे कि अगर हम दूद की बात कर लें या फिर सोना की बात कर लें तो सोना की counting नही इसको हम धरब वाचक संग्या कर सकते हैं अगला देखेंगे तो अगला है समुव वाचक संग्या मतलब की collective nao समुव वाचक संग्या में क्या होता है कि जो मतलब ऐसा सब्द का परयोग होता है जो कि एक पूरे समुव का अबोद कराता हो जैसे कि class कच्छा तो कच्छा क्या होता है ये पूरे छात्रों का एक समोग होता है अगर हम इसी तरह बात करें आयोग तो आयोग में क्या है तो आयोग जरूरी है कि जब आयोग दे दिया गया तो इसमें जरूरी है कि एक से अधिक लोगों के तीन हो सकते हैं पांच हो सकते हैं तो यहाँ पे हम आयोगों नहीं कर रहे हैं केवल आयोग कर रहे हैं लेकिन यह समो का बहुत करा रहा है जिसे का दिया गया सेना सेना का मतलब क्या कि वहाँ पे कुछ साहिनिक होंगे सेना में पुलिस का मतलब की पुलिस का जो उसमें सिपाई होते हैं उनका एक समो पुष्टकाल है जो की पुष्टकों का एक समो दल मतलब बिभिनी तरह के लोग समीती मतलब कई लोग की जो मीटिंग होती है वो समीती की द्वारा होती है या फिर परिवार तो एक परिवार में कई लोग होते हैं तो कहने का मतलब यह है कि जहाँ पर ऐसा कोई भी सब्द जिससे कि एक पूरे उसके जूंड का पता चले इसको हम कहते हैं कलेक्टिव नाउन यानि की समोवाचक संग्या आगे बढ़ते हैं पांचवा के तरफ जो की यहां से आप देखेंगे अधिकतर कोईशन पूछे जाते हैं कई तरह से यह होता है भाव आचक संग्या भाव आचक संग्या यह होता है कि जैसे कि उसमें आपको भाव देखने को मिलेगा जैसे कि किसी का गुण, दोस, दसा, क्रोध, मिठास, हर्स तो इस तरह का यह मतलब की वहाँ भाव देखने को मिलता है जैसे कि आप देखेंगे कि जैसे किसी अगर मिठाए की बात करें तो इसका मिठास है, कोई व्यक्ति बुढ़ापा की तरफ जा रहा है, वो क्रोध कर रहा है करने के मतलब कोई जो यह चीज है वो दिखेगी नहीं आपको लेकिन उसका भाव के वहला आपको महसूस करना होता है जैसे कि बुढ़ापा, मिठास, क्रोध, हर्स मतलब की खुसी, याववन, बालपन और मोटापा तो यह होता है भाव आचक संग्या परिच्छा में कभी-कभी पूछ लिया गया है कि इनमें से कौन भाव आचक संग्या नहीं है और कई आपसन आपको दे दिये जाते हैं अब आगे बढ़ते हैं ये तो हो गई संग्या लेकिन यहाप एक क्वेस्चन कैसे पूछा जाता है ये भी आप देख लीजिए कई बार क्वेस्चन पूछा जाता है कि इनको संग्या से भाव आचक बनाईए मतलब कि एक नर्मल दिया गया है उसको कहेगा कि भाव आचक संग्या में कनवर्ट करिे वो किसी भी में हो सकती है जैसे वो ब्यक्तिवाचक हो सकती है जातिवाचक हो सकती है लेकिन आपको बदलना होगा उसको भावाचक में जैसे कि देदी अप पुरुस तो पुरुस आप देखेंगे कि पुरुस क्या है अगर आपसे हम पूछें कि पूरुस क्या है और आपको दो आपसन देजें बेक्ति वाचक या फिर जाती वाचक तो पूरुस है जाती वाचक क्योंकि हम हरे एक बेक्ति को पूरुस का सकते हैं अब देखें इसको भावाचक में बदलना है तो पुर सत्व, नारिका हो जाता है नारित्व, इसी तरह question आप से पूछा जाता है मित्र का तो मित्र का भावाचक होता है मित्रता पसु का भावाचक होता है पसुत्व इसी तरह कोई सरोनाम से भी पूछे जाते हैं जैसे कि अभी हम आपको अगले वीडियो में सरोनाम के बारे में बताएंगे तो वहां से भी आपको भाव आचक संग्या में बदलने को कहा जाता है जैसे निज का निजत्व, सरो का सर्वस्य, पराया का परायापन और मम का ममत्व इसी तरह आगे कुछ और भी हम कबर कर रहे हैं जिनकों की विसेसर से भाव आचक में बदलने को कहा जाता है या फिर question में दे दिया जाएगा कि बताईए बीरता किस बिशेसर से बना है बीरता किस बिशेसर से बना है बीर सैनिक लेकिन इसका सही उत्तर होगा बीर तो इसी तरह आपको जानना होगा कि किसका भावाचक संग्या क्या होता है सुन्दर का सुन्दरता, बीर का बीरता, मीठा का मिठास, मधूर का मधूरता देखें इस वीडियो के लाश में हम आपसे एक्सरसाइज कराने वाले हैं इसलिए जरूरी है कि वीडियो को अंतर तक जरूर देखिए अब देखेंगे कुछ आवयो को बावाचक संग्या हम बदलने के लिए तो आवयो यह होते हैं निकट, निकट को हम बदल देते हैं निकटता में ठकान को बदल देते हैं ठकावट में, हसी को हजना में, लेख को लेखना में तो इस तरह आप देखेंगे कि यही question आप से जो संग्या है उसमें पूछे जाते हैं तो अब देखेंगे संग्या के परचे के बारे में कि संग्या के बारे में क्या होता है तो देखें संग्या का अगर कहीं पर भी आप संग्या का परचे दे रहे हैं तो जरूरी है कि आप सभी को अलग अलग लिखें अच्छे तरीके से क्योंकि यह हिंदी है और यहाँ पे थोड़ी सी आपका जो लिखने का तरीका है पूरा अर्थ बदल देता है जैसे कि एक जगह है उधरन एक जगह है ठीक और यहाँ पे अगर कहा ज़ा रहा है कि उधरन जाओ उधरन जाओ या फिर अगर आपको यह कहा जाए उधर न जाओ तो आप देखेंगे कि वर्ड तो सारे सीम है लेकिन अर्थ बिलकुर बदल जा रहा है तो इस तरह आपको संग्या में सभी को अलग-अलग करके लिखना होता है जैसे कि यहाँ पर वाक के लिया गया है राम ने रावण को बान से मारा तो राम ने रावण को बान मारा इस तरह भी आप कर सकते थे लेकिन ज़रूरी होता है कि आप इसे अलग अलग लिखें अब इस तरह question दे दिया जाएगा पलिच्छा में कि राम ने रावण को बान से मारा यहाँ पर पूछ लिया जाएगा कि रावण में कौन सा कारक है रावण में कौन सा कारक है तो देखिए होता क्या है कि जो ब्यक्ति काम करता है जैसे कि राम ने यहाँ पर मारा है तो राम हो जाता है करता जिस ब्यक्ति पर काम हो रहा है उसे हम कहते हैं कर्म कारक तो यहाँ पर अगर हम राम को बात करें तो राम संग्या है क्योंकि किसी का नाम है राम एक ब्यक्ति है इसलिए ब्यक्ति वाचक हो गया और राम एक पुलिंग है क्योंकि यह पुरूस है और राम एक बचन है मतलब कि एक है और राम ने काम किया यानि कि यह करता कारक है उसी तरह अगर रामण के बारे में बात करें तो रामण एक संग्या है क्योंकि यह भी किसी का नाम है यह एक ब्यक्ति है यानि कि ब्यक्ति वाचक हो गया यह भी पुलिंग है तो पुलिंग हो गया यह भी एक है तो यह भी एक बचन हो गया और चुकि इस पे काम हो रहा है इसलिए यह कर्म कारक हो गया अगर बात करें बांड की जिसके द्वारा मारा गया है तो बांड भी नाम ही है तो यह भी संग्या होगा, ब्यक्तिवाचक होगा, एक ही है तो पुरुस है तो पुलिंग होगा एक है तो एक बचन होगा और करण कारक होगा तो अभी हम जब आपको कारक बताएंगे तो वहाँ पर हम आपको बता देंगे कारक कितने होते हैं यहाँ पर बस आप जानिए कि जिसके द्वारा काम हो रता है उसको हम करण कारक कहते हैं मतलब कि इसको हम साधन के रूप में यूज करते हैं तो यह रहा संग्या का चेप्टर जो की बहुत असान है और आप लोगों ने इसमें से सब कुछ पढ़ा होगा तो चलिए प्रेक्टिस करते हैं और देखते हैं कि आपको कितना आता है सुरू करते हैं यहां पर देखें क्वेस्टन आ चुका है और आप अपना उत्तर हमें कमेंट करके बताते रहिए अगर आप इस वीडियो को आप लाइन भी देख रहे हैं तो भी कमेंट करके ज़रूर बताईएगा क्वेस्टन है कि निमलकित में से संग्या सब्द का चैन करिए इसमें से संग्या कौन है यह आपको बताना है तो यहां पर आप देखेंगे तो संग्या मतलब क्या होता है किसी भी चीज का नाम कि जाए वो ब्यक्ति हो बस्तू हो या फिर भाव हो तो यहाँ पर देखेंगे तो सही उत्तर हो जाएगा भुगोल भुगोल जो कि एक सब्जेक्ट का नाम है अगला है कि अर्थ के अधार पे संग्या कितने प्रकार की होती है हमने आपको बताया था व्यूत्पत्ति और अर है तो मोहन किसी खास ब्यक्ति का नाम है लेकिन नदी सही उत्तर होगा क्योंकि चाहे हो कोई भी नदी हो गंगा यह मुना किसी भी नदी को हम नदी ही कहेंगे यानि कि नदी एक जादिवाचक संग्या है अगर आप देखेंगे मोहन को तो मोहन एक ब्यक्तिवाचक संग्य कसना की भावाचक संग्या क्या होगी इसका भावाचक संग्या आपको बताना है यहां पर आपसंदिये गए हैं तो सही उत्तर होता है कसावट क्या होता है कसावट देखिए कई भर क्या होता है कि इसका कोई रूर नहीं होता है कि मतलब इसको भावाचक बनाना है तो आपको वर्ट जोड़ देना है या फिर हर्ट जोड़ देना है आपको परिच्छा में यह देखना होता है कि जो भी हम पावाचक संग्या रही है उसका कुछ न कुछ अर्थ निकले ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी जोड़ करके और बिना अर्थ का बन्ना दिये तो यह गलत होगा ब्यक्ति हो बस्तु आज़े लाम हो गया तब यह भी जोड़ देना है आगे बढ़ते हैं तो सुन्दर्था में कौन सी संग्या है यह आप कमेंट करके बताइए तो सुन्दर्ता में होता है भाव आचक संग्या किसी की भाव को बताया जा रहा है तो ये हो जाएगा भाव आचक संग्या निमलिकित सब्दों में से कौन सा सब्द संग्या है तो इसमें से है क्रोध क्रोध है भाव आचक संग्या और ये एक तरह का संग्या है इसको छोड़ करके कोई भी संग्या नहीं है बाकी सब 20-60 बताये गए है अगला है कि खेतों में चारो और हरियाली नजर आ रही है इस वाक्य में हरियाली सब्द में संग्या का कौन सा बेद है तो हर्याली सब्द में आप देखेंगे कि भाव आचक संगया है क्योंकि जाती वाचक और व्यक्ति वाचक तो होगा नहीं तो यहाँ पे जो हर्याली है वो भाव आचक संगया होगे अगला question और इसे आप comment करके बताईए कि भीड में कौन से संग्या है तो भीड में अगर आप देखा जाए तो भीड में एक समुह वाचक संग्या होगी क्योंकि अगर भीड की बात आती है तो एक व्यक्ति को या फिर दो व्यक्ति को आप भीड नहीं कह सकते जहां लोगों का एक समुह होगा उसे ही या भीड कहेंगे तो भीड हो गया समुह वाचक संग्या तो बस आज की इस वीडियो में इतना है अब आपके लिए question है और इसका उत्तर हमें comment करके बताईएगा कि इन में से ब्यक्ति वाचक संग्या कौन सी है इन में से ब्यक्ति वाचक संग्या कौन सी है आपको अपना उत्तर comment करके बताना है comment box में तो आज के इस वीडियो में इतना है आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ अपने दोस्तों में जरूर सेयर करें आज के इस वीडियो में इतना है थेंक्यो